हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। देखो आज मैं घी बना रही हूँ, सोचा आपको दिखाऊं कि मैं कैसे घी बनाती हूँ। वैसे तो ये ऑलमोस्ट सभी को आता है, पर फिर भी मेरा तरीका भी देखो कि मैं कैसे बनाती हूँ। ये मैंने रात जमा दिया था घी, वो वो मलाई, और ये इसको मैंने बिलो लिया है। मेरे पास ये घर से लाई थी मैं, वही रही है, इसी से मैं बिलोती हूँ। अभी मैं रही साफ़ करके मक्खन निकालूंगी और फिर इसको गरम करूँगी। और मेन चीज़ जो इसमें मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि भगोना बिना जलाए घी बन सकता है। आपने देखा होगा कि जब हम घी गरम करते हैं तो भगोने की हालत ऐसी हो जाती है, वो कई दिन तक चम्मच से खुरचते रहो खुरचते रहो, वो हटता नहीं है, इतना रेड हो जाता है। ऑलमोस्ट सभी के साथ ये दिक्कत है, पहले मेरे साथ भी होती थी, लेकिन अब मैंने मैंने ऐसी ट्रिक निकाल ली है कि अब मेरा भगोना बिल्कुल नहीं जलता है। कोई जरा मरा सा जल गया तो मैं नहीं कहती, लेकिन बिल्कुल और बहुत अच्छा घी बनता है और मात्र पाँच मिनट में, पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाता है। अभी आप देखेंगे वीडियो में आगे, देखो कितना सारा मक्खन है। ये मेरी पाँच दिन की मलाई थी जो मैंने बना ली। मैं चार से पाँच दिन की ही मलाई इकट्ठा करती हूँ, फिर घी बना लेती हूँ, क्योंकि ज़्यादा दिन की मलाई इकट्ठा करने से, और आप कह रहे होंगे मट्ठा इतना ज़्यादा क्यों है हांडी में, तो मैं इसमें एक किलो दूध डाल के तब इसको जमाती हूँ। इससे ना घर में मट्ठा बन जाता है, कढ़ी वगैरह बना लेते हैं हम, तो इसलिए अब इस ये मट्ठा पीने के काम आ जाएगा और मक्खन तो है ही घी बनाने के लिए, और मक्खन हम ऐसे भी खा सकते हैं। अभय को बहुत ज़्यादा पसंद है आलू के पराठों के साथ मक्खन। तो अभी देखो आप, मैं आपको दिखाती हूँ। अब मैं इसको करूँगी गरम। अब देखो मैंने इसको गैस पे रख दिया है गरम होने के लिए। ये हुई गैस ऑन। अब रखा इस पे भगोना, ठीक है। अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए गरम करूँगी, ठीक है, बस पाँच मिनट। जब ये हल्का गरम हो जाएगा तब मैं इसको उतार के गैस से नीचे रख दूँगी, ठीक है। और फिर जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा ना, रूम टेम्परेचर पे, फिर मैं इसको फ्रिज में रखूँगी ठंडा होने के लिए। अभी आप देखो कि ये गर्म हो रहा है। और आप भी मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें प्लीज़, मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें प्लीज़, मेरा साथ दें। अब देखो साइड में मैंने चाय बनने के लिए रख दी है।
देखो ये अब नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गया है। अब मैं इसको फ्रिज में रखूँगी, ठीक है। ओ ओ फ्रिज में जगह नहीं है, मैं अभी एक भगोना निकाल के तब इसे फ्रिज में रखती हूँ, ठीक है। ठीक है फ्रेंड, मैंने फ्रिज में वो भगोना निकाल के इसे रख दिया था। ये अब चार पाँच घंटे हो गए हैं। अब ये घी जम गया है। अब मैं इसे एक साइड से काटूंगी। अभी आप देखो चक्कू आ गया है, ये आया चक्कू। अब मैं इसको साइड से काट रही हूँ। अब साइड से काटने के बाद इसे मैं थोड़ा सा हटा लूँगी। ये हट गया है। अब इसमें जितना भी एक्स्ट्रा मट्ठा और पानी था वो सब मैं इसे साइड में निकल जाएगा, ठीक है। देखो ये साइड में आ गया है, सारा मट्ठा पानी जो भी घी के मक्खन के अंदर था ये मैंने साइड में निकाल दिया है। अब ये जो घी था वो ऊपर ऊपर था तो वो जम गया है। अब इससे क्या होगा, घी इतनी जल्दी गर्म होगा और भगोना बिल्कुल नहीं जलेगा, क्योंकि जब मट्ठा नीचे जलता है तो वो मट्ठा नीचे चिपक जाता है भगोने की तली में। तो जब वो चिपक जाता है तो घी ऊपर होता है, तो उसे घी को गर्म होने के लिए मट्ठे को जलना ही पड़ता है, तो इसलिए भगोना काला हो जाता है। अब मैंने ये इस पे रख दिया है फाइव मिनट के लिए। अब आप कह रहे होंगे उस कटोरे में घी चला गया, लेकिन उस कटोरे में घी जो गया है उसे तो हम चम्मच से निकाल के मैंने इसी में डाल दिया है। और नहीं तो आप पानी में डाल दो, दोबारा गर्म कर दो उसको, तो हल्का सा वो वैसे भी आ जाएगा ऊपर। जैसे हम कहते हैं घी के भगोने में पानी डाल के तो रखते ही हैं हमेशा, वो बाद में एक दो चम्मच घी निकल जाता है उसमें से। अब देखो इसमें खदका पड़ रहा है, मात्र दो मिनट रखे हुए हुए हैं इसे भी, ठीक है। देखो मट्ठा नाम मात्र को है इसमें, बहुत बिल्कुल मामूली सा। और आप देख ही रहे होंगे भगोना कहीं से नहीं जला हुआ। देखो जो थोड़ा बहुत मट्ठा था वो इकट्ठा हो गया है, ठीक है। और ये पाँच मिनट तो जब मैंने मक्खन निकाला था तब इसको गर्म किया था, और पाँच ही मिनट मेरे अब लगे हैं इसको घी को गर्म करने में, ठीक है। देखो ये घी बन चुका है। तो अब देखो अब कितने कम गैस भी कम खर्च होती है और आपका भगोना सेफ रहता है, जिससे साबुन भी बचती है और टाइम तो बचता है। देख रहे हैं आप कितना थोड़ा सा भगोना हल्का सा बीच में रेड हो रहा है। और घी देखो कितना अच्छा बना है, बिल्कुल साफ शुद्ध प्योर, हंड्रेड परसेंट प्योर घर का घी। बनाते तो सभी हैं, मैं भी जानती हूँ, ऐसी बात नहीं है कि भाई किसी को नहीं आता, नहीं आप सबको आता है, आप सब मुझसे बेहतर ही हैं। लेकिन फिर भी मैंने सोचा जैसे मैं बनाती हूँ आपको बना के दिखाऊं। देखो मेरा डब्बा भी भर गया है, थोड़ा सा घी इसमें पहले से था और अभी मैंने ये रख दिया है। अभी आप भी ऐसे ही बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें। अगर आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्यार मुझे ऐसे ही देते रहें। कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा मेरा ये घी बनाने का तरीका। नमस्ते दोस्तों, धन्यवाद फॉर वॉचिंग।